प्राइस एक्शन का बेसिक होता है support और रेजिस्टेंस। अगर आपको वो सही से ड्रॉ करना नहीं आ पाता है तो आप करवाते हो लॉस। पर सीखे कहाँ से? यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियो देख लिए हैं, कोई सही से सिखाता नहीं है। कोई सिखाता है तो अपना कोर्स बेचता है जो कि पच्चीस, तीस, चालीस हज़ार रुपये तक के होते हैं। हम क्या करें? Don't worry, यहाँ पर मैं इन बेसिक चीज़ों के लिए आपसे कोई पैसा नहीं लेने वाला। FREE of Cost यूट्यूब पे देखिए, क्योंकि मैं पैसा trading से कमा लेता हूँ। मैं आपके साथ आया हूँ यूट्यूब पर केवल रिश्ते बनाने के लिए। मेरे चैनल के साथ जुड़िए, जिसको नहीं आता है उसको भी दिखाइए, ताकि आपको बेसिक चीज़ें तो आ पाएँ, ताकि आपकी trading अलग लेवल पर जा सके। अब करते हैं सीधा मुद्दे की बात कि भाई support और resistance कैसे सीखते हैं, क्या होता है। मैंने आपके लिए बड़ी मेहनत से वीडियो बनाई है, इसको आप देखना और अपने फीडबैक कमेंट्स में जरूर लिखना। मैं सबके फीडबैक और कमेंट पढ़ता हूँ। अगर ये वीडियो आप चार से पाँच साल बाद भी देख रहे हैं, दस साल बाद भी देख रहे हैं, तो आप बहुत लकी हैं, क्योंकि मैंने बहुत अच्छे तरीके से आपको समझाया है। वीडियो के अंदर नॉइज़ की, बैकग्राउंड नॉइज़ की, जो कि आसपास के पड़ोसियों का रहता है, उसकी चिंता मत करना, क्योंकि मैंने कोई अलग से स्टूडियो नहीं बनाया, मैं इतना अमीर नहीं हूँ। पर मेरा मकसद ये रहता है कि मैं आपके पास काम की चीज़ पहुँचाऊँ, जो कि मैं पहुँचा पा रहा हूँ काफ़ी टाइम से, और आप मेरे से खुश भी हैं। आप मेरे किसी भी वीडियो में कमेंट पढ़ सकते हैं, ठीक है। क्योंकि जो बंदा एडिटिंग करता है वो बस शो करता है कि वो समझदार है, पर वो समझदार होता नहीं है। मैं प्रैक्टिकली आपको दिखाता हूँ कि अपने लेवल्स पर काम करके दिखाता हूँ। अगर आप मेरे मार्केट analysis वीडियो देखते होंगे तो मैं उस पर लेवल ड्रॉ करके दिखाता हूँ और उस पर ट्रेड करके भी दिखाता हूँ। तो ये चीज़ कोई नहीं कर पाता, सिर्फ मैं करता हूँ। तो आप ये चीज़ देखिए, वीडियो देखिए और शेयर भी कीजिए। Thank you.
सीधा support और resistance की बात करते हैं कि support और resistance प्राइस एक्शन में पहलू कैसे हो सकते हैं, क्योंकि ये प्राइस एक्शन के अंदर सबसे महत्वपूर्ण और बेसिक आता है। तो सीधा बात करते हैं कि support और resistance आप रियल चार्ट में ड्रॉ कैसे कर सकते हैं और इसकी मदद से आप trading इन्वेस्टमेंट कैसे कर सकते हैं। जैसे कि आपको पता है, आपने यूट्यूब पे देखा होगा पाँच मिनट, पंद्रह मिनट, एक दिन, एक महीना, ये सब टाइम फ्रेम पे लोग support और resistance ड्रॉ करते हैं। ट्रेंड लाइन में ड्रॉ करते हैं, पर ट्रेंड लाइन के लिए अलग से वीडियो आएगी। ये केवल वीडियो support और resistance के ऊपर है, ठीक है जी। तो, तो सीधा चलते हैं बेसिक थ्योरी पे, फिर उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा लाइव चार्ट पे। आपने कई बार देखा होगा कि एक स्टॉक या फिर कोई भी चीज़ सौ रुपये पे है तो वो सौ रुपये से एक सौ दस तक जाती है और वहीं से फिर रिवर्स करके नीचे आ जाती है, फिर वो वापस से सौ रुपये जाती है और सौ से फिर दोबारा एक सौ दस पे जाती है। तो ऐसा कई कई बार कई दिन तक चलता है। तो ये क्या चीज़ हुई? तो जब वो एक सौ दस पे जा रहा है, वो ऊपर से नीचे आ रहा है, मतलब कि ये है resistance, क्योंकि वो इसको ऊपर नहीं जाने दे रहा। वैसे ही जब वो नीचे आता है तो सौ रुपये से नीचे नहीं आ पाता, तो इसका मतलब ये है कि वहाँ पे वो support ले रहा है, ठीक है जी। तो इसको ही कहते हैं support और resistance. तो आपको ये एक लॉजिकली बात बता रहा हूँ, जब भी resistance एक टूटता है, जब भी मान लो कि वो एक सौ दस से ऊपर जाने लग गया, तो भाई साफ सीधी बात है कि वो अब जो लोग सोच रहे थे कि एक सौ दस से ऊपर नहीं जा सकता, तो वो चीज़ उससे ऊपर जाने लग गई, तो वहाँ पे फिर आई फ्रेश बाइंग, इसको कहते हैं फ्रेश बाइंग। इसी तरह होता है आपका support में, जब भी चीज़ सौ रुपये से फिर नीचे जानी शुरू करती है तो फिर क्या होता है, प्रेशर बनता है कि भाई जो चीज़ सौ से नीचे नहीं आ पा रही थी अब सौ के नीचे जा-, जाने लग गई है, तो जो सौ पे खरीद के बैठे हुए होते हैं, जैसे कि मैं ही हूँ, मैं सौ रुपये खरीद के बैठा हुआ हूँ कि इस उम्मीद में कि एक सौ बीस पे जाएगा, पर वो एक सौ दस से ही रिटर्न आ जाता है। पर मैंने फिर भी रखा हुआ है, चलो यार कि चलो एक सौ बीस पे जाएगा जिस दिन उस दिन मैं निकाल लूँगा। पर जब वो चीज़ मेरे को ये भरोसा था कि वो सौ पे ही टिक जाएगी, सौ से नीचे नहीं आने वाली, जब वो सौ से नीचे जाती है तो भाई मैं तो प्रेशर में आ जाऊँगा कि भाई सौ से नीचे जाने लग गई, चलो पचानवे तक सोचता हूँ फिर देखता हूँ। तो जब पचानवे पे आ जाती है, नब्बे पे आ जाती है, फिर आप उसको निकाल देते हो मजबूरी में, तो, तो उसको कहते हैं स्टॉप लॉस लगाना, क्योंकि आपने सोचा हुआ नहीं था पहले कि वो नीचे जाएगा, पर वो नीचे जाने लग गया। तो एक सर्टन आपने एक आंकड़ा सोच लिया कि भाई इस आंकड़े पे मैं इसको निकाल लूँगा। कभी-कभी ऐसा भी होता है ना कि एक सौ की चीज़ अट्ठानवे पे गई, पर वो फिर दोबारा से अट्ठानवे से ऊपर एक सौ दस पे चली गई। तो ऐसे में ये क्या होता है, इसको कहते हैं स्टॉप लॉस हंटिंग, क्योंकि वो ऑपरेटर्स लोग करते हैं। हो सकता है ना कि भाई सौ तो सबको पता है, ये बात तो सबको पता है कि सौ पे सब support है, पर सब ये बात तो ऑपरेटर भी जानता है, तो वो उसको इसलिए अट्ठानवे पे ले आता है ताकि जो कुछ बचे कुछ trader हैं वो डर के मारे निकल जाए और वापस से फिर वो ऊपर चला जाए। तो अट्ठानवे थोड़ा सा स्टॉप लॉस आपको डीप रखना चाहिए, इसलिए कहते हैं। तो फिलहाल तो हम support और Resistance पे आते हैं अपना। तो आपको पता लग चुका है कि support क्या है और Resistance क्या है।
अब मैं बात करना चाहूँगा इसके आगे के लेवल की, तो मैं आपको दिखाता हूँ कि इससे और ज़्यादा क्या पैटर्न्स बन सकते हैं प्राइस एक्शन के अंदर या support और Resistance के अंदर। तो आपको दिख रहा होगा ऐसे भी बन सकता है। पहले मैंने आपको दिखाया था क्या कि मार्केट में इस तरह का, किस तरह का, इस तरह का एक प्राइस एक्शन का रेंज दे सकता है। पर गाइस जब ये ब्रेकआउट ऊपर की साइड आए चाहे नीचे की साइड आए, इस पिक्चर में ऊपर की साइड है तो मैं आपको ऊपर साइड का बता देता हूँ। जब मार्केट ने देखो इसको यहाँ पे इसका ब्रेकआउट किया, ठीक है जी, तो आप ध्यान से देखो कैसे किया मार्केट ने। पहले देखो यहाँ पे इसको यहाँ क्रॉस किया ऐसे करके, इसको रीटेस्ट किया, तब इसको ऊपर गया। हो सकता था कि वो ऐसे ना करके सीधा यूँ भग जाता ऊपर के साइड, पर यह मजबूत ब्रेकआउट नहीं होता गाइस। ये मैं बहुत बारीकी बात बता रहा हूँ आपको। अगर मार्केट डायरेक्ट ऐसे ऊपर जाता है ना तो ऐसे अच्छा नहीं कहलाता, मार्केट के लिए वो अच्छी चीज़ नहीं है, क्योंकि वो उसी रफ्तार से फिर वो नीचे भी आ सकता है, ठीक है। अब इसमें क्या हुआ, अब मार्केट ने देखो यहाँ पे थोड़ा सा ऊपर गया, आपने यहाँ पे पोजीशन ले ली, फिर मार्केट नीचे आया, फिर आपने होल्ड किया उसको, अभी आपने निकाला नहीं उसको, आपने होल्ड किया, अब वो गया ऊपर ऐसे करके, तब आपने यहाँ पे इस वाली जगह पे एक पोजीशन और ले ली। ले सकते हो, मर्जी आपकी, ऐसे लोग करते हैं। पहले अपनी आधी पोजीशन ले लेते हैं यहाँ पे, अपनी आधी पोजीशन ही लेते हैं यहाँ पे, जब ब्रेकआउट होता है उसके बाद जब ये फिर से ऊपर जाता है तब लेते हैं अपनी और क्वांटिटी। तो इसको ही कहते हैं मनी मैनेजमेंट। उसके लिए अलग से वीडियो आएगी, चिंता ना करिएगा। पर ये बात है फिलहाल यहाँ की। तो मार्केट जब ऐसे प्राइस एक्शन के साथ ऊपर जाता है
तब मानते हैं इसको अच्छा ब्रेकआउट। और फिर गाइस जो पहले अपना रेजिस्टेंस का काम कर रहा था, कर रहा था, फिर वो काम करता है support का, जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ अभी।
लाइव चार्ट पर जाने से पहले दो नियम ऐसे जो आपको या, याद रखना है हमेशा, चाहे इस वाले वीडियो में चाहे किसी भी वीडियो में, ये बेसिक होते हैं, बेसिक सीख लो। सबसे पहला नियम ये है, लास्ट स्विंग को फॉलो करो। Last swing is the key of support और रेजिस्टेंस। एग्जाम्पल, एग्जाम्पल ऐसे है जैसे कि मार्केट जाती है, देखो ऐसे करके ऊपर नीचे ऐसे करके जाती है ना गाइस। अब मेरे को बताओ इस इन दोनों में लास्ट स्विंग क्या है? एक तो ये वाली है, ये हाँ देखो ये है लास्ट स्विंग, ये कहलाएगा रेजिस्टेंस। ओके, ये वाला लेवल, ये है लास्ट स्विंग। और नीचे की साइड क्या है? नीचे की साइड है गाइस ये वाली, ये है लास्ट स्विंग। ऐसे करके लेवल फाइंड आउट करते हैं। मार्केट इन दोनों के ऊपर निकलता है तब आपको मानना चाहिए कि हाँ वहाँ से एक अच्छा ब्रेकआउट आया है, और नीचे वहीं से टच करके नीचे आता है तो आपको समझ, आपको समझना चाहिए कि वो नीचे आना शुरू कर गया है। तो support और रेजिस्टेंस की की होती है लास्ट स्विंग। लास्ट स्विंग को फॉलो करना आपको आ गया, फाइंड आउट करना आपको आ गया, तो आप निश्चय ही बहुत आगे जाएंगे, ठीक है। और दूसरा नियम क्या है, best time frame for finding level is पंद्रह मिनट। पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम जो होता है, टाइम फ्रेम तो बहुत सारे होते हैं, पाँच मिनट, एक मिनट, पंद्रह मिनट, एक घंटा, चार घंटा, एक दिन का, एक मंथ का, एक वीक का। बढ़िया कौन सा होता है? सबसे बढ़िया होता है आपका पंद्रह मिनट का चार्ट। पंद्रह मिनट का चार्ट को फॉलो कीजिए, लेवल फाइंड आउट कीजिए। अब लेके चलता हूँ आपको लाइव चार्ट पे। ये दो नियम याद रखो, मैं अब वीडियो में बताऊँ ना बताऊँ, इन बातों को आप ध्यान रखना।
ओके, ये एस्कॉर्ट, ये सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, ट्रेडिंग व्यू का चार्ट है। ट्रेडिंग व्यू वेबसाइट होती है, ट्रेडिंग व्यू डॉट कॉम, उसकी ये वेबसाइट है, वहाँ पे सब चार्ट आते हैं। और ये एस्कॉर्ट्स का ये चार्ट खोला हुआ मैंने, एस्कॉर्ट्स स्टॉक है एक। ओके जी, सबसे पहले ये लाइन सी बनी हुई है, ये है ई एम ए की। ई एम ए पे वीडियो आ चुकी है, उसको जाके आप देख सकते हैं। इसको मैं हाइड कर देता हूँ फिलहाल, ताकि इसमें कोई कन्फ्यूजन ना रहे। हम केवल प्राइस एक्शन की बात करेंगे फिलहाल। प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग अब थोड़ा सा मैं पीछे लेके चलता हूँ आपको। ये पंद्रह मिनट का चार्ट मैंने खोला हुआ है। एक कई सारे टाइम फ्रेम होता है, पाँच मिनट का, पंद्रह मिनट का, एक आवर का, फोर आवर का, डे चार्ट का भी होता है। तो जी मैं खोलना चाहूँगा पंद्रह मिनट का चार्ट। पंद्रह मिनट का चार्ट इंटरडे के लिए बहुत बेहतरीन रहता है गाइस, ठीक है। तो सबसे पहले बात करते हैं लेवल्स फाइंड आउट करने की। लेवल्स फाइंड आउट कैसे करते हैं, support और रेजिस्टेंस फाइंड आउट कैसे करते हैं। तो जैसे कि मैंने ये चार्ट खोल ही रखा है, तो आप ये देखो उसमें अभी मैं इसको और थोड़ा सा जूम करता हूँ, जूम इन करता हूँ, एक मिनट। इसमें ऐसा कौन सा पॉइंट है, इसमें ऐसा कौन सा पॉइंट है जो आपको लगता है कि वहाँ से मार्केट नीचे आने लग गई एकदम से। मैं दो तीन मिनट, दो तीन सेकंड का पोज ले रहा हूँ, आप बताओ इसमें से कौन सा ऐसा पॉइंट है, कौन कौन सा पॉइंट है जहाँ पे मार्केट ने डाउन साइड थोड़ा सा शुरू किया।
ओके, अब मैं बताता हूँ आपको, जहाँ जहाँ से मार्केट ने एक सर्टन पॉइंट से नीचे आना शुरू किया और नीचे वहाँ पे support लिया, जैसे कि मैंने आपको अभी बताया कि support और Resistance क्या होता है, तो मैं आपको बताता हूँ कि वो चीज़ कहाँ पे है। ये देखो, मैं ड्रॉ करता हूँ अपनी एक हॉरिजॉन्टल लाइन। ओके, तो एक तो गाइस ये पॉइंट है, ओके, एक तो ये पॉइंट हो गया। सेकंड वन कौन सा होगा हम बताते हैं आपको। अब मैं लेके जाता हूँ, ऐसा कौन सा पॉइंट है जब मार्केट ने नीचे आना शुरू किया, एक ये वाला पॉइंट है। अच्छा, मैं यहाँ पे इसको यहाँ पे क्यों ला रहा हूँ, मैंने इसको यहाँ पे क्यों नहीं रोका, क्योंकि एक पॉइंट तो, ओह, एक मिनट, क्योंकि एक पॉइंट इसमें ये भी है, यहाँ से मार्केट ने नीचे आना शुरू किया, तो मैं उसको और नीचे क्यों ला रहा हूँ, मैं इसको नीचे इसलिए ला रहा हूँ क्योंकि आप देख पा रहे होंगे, ये तो यहाँ पे जो मैं कर्सर दिखा रहा हूँ आपको, ये तो यहाँ पे, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे, मार्केट ने तीन बार इस लेवल को टच किया। मैं चाहता तो मैं इसको सीधा यहीं पे कर देता, पर केवल एक बार ही हुआ है, तो मैं इसको नहीं मानता कि अच्छा लेवल है। Support और Resistance का मतलब यही होता है कि जितनी बार उसको टेस्ट किया गया हो, टच किया गया हो, तो वो अच्छा support और Resistance माना जाता है, उसको एक प्योर माना जाता है। तो मैंने इसलिए इसको थोड़ा सा नीचे लिया है यहाँ पे, ताकि एक और कैंडल से टच हो पाए। अब आपके पास दो लाइन हो चुकी हैं, दो लेवल्स हो चुके हैं, एक तो ये वाला और एक ये वाला, और सब ये Resistance कह सकते हैं इनको। अब हम बात करते हैं support की। इसमें support का दिख रहा है आपको, एक मार्केट ने सर्टेन पॉइंट से एक बेस लिया हो, कोई है ऐसा कोई पॉइंट है इसमें? देखिए आप, हम दोबारा दिखाते हैं आपको। इसका बनाते हैं क्लोन। ओके, आ हाँ हाँ, कहाँ रोके, कहाँ रोके, ये मैं आपको ड्रॉ करना सिखा रहा हूँ गाइस। गाइस ये वाला पॉइंट देखिए, ये वाला पॉइंट है, और थोड़ा सा इसको ऊपर कर देते हैं, जस्ट अ मिनट वेट, ये अच्छा पॉइंट है। ओके, तो अब मैंने एक ये करा और एक और support दिख रहा है मेरे को, तो भाई मैं वो भी हाथ का ड्रॉ कर देता हूँ। ये है पॉइंट अपना, ये वाला, करेक्ट ना। तो ये आपके सामने देखो मैंने लेवल ड्रॉ कर लिए हैं। अब पंद्रह मिनट का ये चार्ट है गाइस, और अब मैं इसको थोड़ा सा और जूम करूँगा। अभी तक मैंने आपको मोटे मोटे तौर पे लेवल ड्रॉ करने सिखा दिए, अब मैं आपको थोड़ा सा और दिखाता हूँ, एक मिनट जूम करके कि हाँ क्या पता भाई पास से और हमें अच्छे लेवल दिख जाएं। अब मैं इसको जूम कर दिया है। ओके ओके ओके, तो अब आपको क्या दिख रहा है, ऐसा कौन सा लेवल है जहाँ से मार्केट ने डाउनफॉल शुरू किया और फिर एक support ले लिया। तो वो support लाइन तो बेस्ट है हमारी, और हमेशा कोशिश किया करें, ये बहुत गोल्डन रूल बता रहा हूँ आपको, ये बहुत मैं गोल्डन रूल्स वाली बात बता रहा हूँ।
हमेशा support और Resistance जब ड्रॉ करो ना तो दो लाइन लिया करो ऐसे करके, ऐसे करके, ऐसे थोड़ी सी रेंज बनाया करो। जैसे कि मैंने अभी 1850 पे लिया था पहले 1800, अब मैंने इसको एक दो पॉइंट का बफर दे दिया। अब मैं सोच लिया कि इससे नीचे मार्केट जाएगा तभी मैं मानूंगा। अब तो एक तो ये और एक ये, ये दोनों हो गई हमारी support. अब मार्केट अगर इससे नीचे जाएगा तो मार्केट फिर नीचे जाएगा, और इससे ऊपर जाएगा तो मार्केट फिर जाएगा ऊपर, क्योंकि हमने एक ऐसे लेवल ड्रॉ कर लिए हैं जहाँ से मार्केट ने सडनली डाउनफॉल करना शुरू किया था, और एक ऐसा पॉइंट मैंने ड्रॉ कर लिया है जहाँ से मार्केट ने support लिया। तो दोनों लेवल्स आपके पास हैं। अब 1850 से लेकर 1891 तक आपको इसके अंदर ट्रेड नहीं करनी है एस्कॉर्ट्स के अंदर। ऐसे लेवल फाइंड आउट करते हैं गाइस, समझ गए? मैं और एग्जांपल दिखाता हूँ आपको। एम एफ एस एल, ठीक है जी, 15 मिनट का चार्ट खुला हुआ है और अब आप मुझे बताएं कि इसमें ऐसा कौन सा लेवल है जहाँ से मार्केट ने सडनली डाउनफॉल करना शुरू किया। मेरे को दिखता है ये वाला, और कौन सा दिखता है? तो इसको पहले बफर कर लेते हैं ऐसे। हाँ, दो चीज़ अब सही है। और कौन सा लेवल है गाइस support के तौर पे? अगर मैं इसको यहाँ पे ड्रॉ करूँ, यहाँ से मार्केट ने पहले support लिया था और आप देख पा रहे होंगे यहाँ से देखो मार्केट ने पहले ब्रेकआउट दिया, फिर मार्केट नीचे आया, यहाँ पे support लिया, ऊपर चला गया। अगर मैं इस वाले पॉइंट पे सोचता कि support और Resistance, support और Resistance क्या है, तो मैं तो ये वाला ड्रॉ करता, ये वाली लाइन, और एक मैं ड्रॉ करता ये वाली लाइन। और मार्केट ने देखो इसको यहाँ पे, यहाँ पे इसको ब्रेक किया, और थोड़ा जूम करते हैं इसको। जब मार्केट ने देखो यहाँ पे इसको ब्रेक आउट, ब्रेक डाउन दिया तो देखो कितना अच्छा फॉल आया गाइस, 991 से 930 तक। अच्छा, ये फाइंड आउट कैसे करें कि कहाँ तक गिरेगा, थोड़ा सा अनुमान में होना चाहिए ना, तो मैं वो भी दिखाता हूँ। 15 मिनट का चार्ट पे ही मैं इसको थोड़ा सा अब जूम करता हूँ, जूम इन करता हूँ। ये देखो, मान लो कि मार्केट यहाँ पे है और मैंने तो ये तो निकाल लिया कि हाँ यहाँ पे लेवल है, यहाँ पे लेवल है, तो यहाँ पे ब्रेकआउट करेगा तो मैं इसको नीचे के लिए सेल कर दूंगा। पर कहाँ तक सेल करूँ भाई? तो सेल करते हैं लास्ट स्विंग तक। लास्ट स्विंग क्या है गाइस, आप खुद देखो, जब मार्केट ने यहाँ से डाउनफॉल करना शुरू किया तो इसने पहले यहाँ से देखो एक लास्ट स्विंग दिख रही होगी आपको। मैं ये लेवल क्यों चूज़ कर रहा हूँ, क्योंकि देखो गाइस इसने पहले यहाँ पे support लेके ऊपर गया था, फिर यहाँ पे support लेके ऊपर गया था, तो ये वाला लेवल बड़ा अच्छा है। तो मैं सोचूंगा, सोचूंगा ज़रूर कि मार्केट जब इसको ब्रेकआउट, ब्रेक डाउन यहाँ से करेगा जब मार्केट इसको ब्रेक डाउन यहाँ से करेगा तो ये यहाँ तक तो आएगा ही आएगा, इसके आगे जाता है तो वो बात की बात है, वो चला भी गया। अब मैं नौ सौ इक्यानवे पर चला गया, ब्रेक डाउन दे दिया, तो मैंने इसको 950 तक के टारगेट के ले लिया। बल्कि आप थोड़ा सा बफर और ले लो यार, 950 तक का आपने टारगेट लिया है ना, तो उसको 960 कर दो, क्योंकि ये बात सब सोच के बैठे होंगे कि ये 950 तक आएगा ही आएगा। जो सब लोग सोचते हैं उससे थोड़ा सा आपको अलग सोचना होता है, ठीक है। तो अगर आपका टारगेट बिल्कुल support किया रेजिस्टेंस के पास है तो थोड़ा दूर कर लिया करो, तो आप थोड़ा सा प्रॉफिटेबल रहोगे। टारगेट थोड़ा कम ले लो, कोई बात नहीं। अब देखो ये यहाँ तक भी आ गया, तो 930 तक भी आ गया, पर आपको अपना टारगेट सेट करना है। कभी-कभी क्या होता है मार्केट support तक नहीं आ पाता, वो यहीं से आगे वापस रिवर्स कर जाता है। तो आप सोचते हो कि मैंने गलती कहाँ की। गलती यही होती है कि आप बिल्कुल वहाँ एंड बिल्कुल बॉटम तक का वेट करते हैं, वो गलत होता है। It's okay. तो मैंने आपको बताया, हमने दो बातें सीखी हैं गाइस। दो बातें क्या सीखी हैं, एक तो support और रेजिस्टेंस बनाते वक्त आपको दो लाइन ड्रॉ करनी है लाइक दिस, जैसे कि मैंने यहाँ पे की हुई है, ठीक है। और लास्ट स्विंग, इसको ही लास्ट स्विंग कहते हैं। जो लास्ट स्विंग ये वाली थी, मार्केट नीचे आया, आपने वहाँ पे लेवल ड्रॉ कर लिया। लास्ट स्विंग को हमेशा ध्यान रखना कि लास्ट स्विंग ऐसी कौन सी स्विंग है, ऐसा कौन सा पॉइंट है जहाँ से मार्केट ने या तो support लिया या फिर रेजिस्टेंस लिया, वही आपका लेवल होता है। अगर उससे मार्केट दोबारा ऊपर जाती है तो आपको फिर, अ, उस पर काम करना होता है, ट्रेड लेनी होती है, डेट सेट। और एग्जाम्पल लेंगे, देखते जाइए आप। अब मैं लेता हूँ इंडसइंड बैंक। ओके, मैंने पहले से कुछ ड्रॉ कर रखा है, इसको मैं रीड करता हूँ। ओके, अब 15 मिनट का चार्ट मैंने खोला हुआ है, इसके अंदर कौन सा ऐसा पॉइंट है जहाँ से मार्केट ने डाउनफॉल करना शुरू किया था, या फिर अब मेरे को क्या लेवल ड्रॉ करना है भाई, ये बताओ। अगर मेरे को ट्रेड में ट्रेड करना हो तो मैं इसमें क्या लेवल ड्रॉ करूँ जिस पे मैं ट्रेड ले पाऊँ। लास्ट स्विंग क्या है इसके अंदर, ये वाला लेवल बड़ा अच्छा है। एक ये बताऊंगा अभी कैसे मैं ड्रॉ कर रहा हूँ। एक ये, एक ये। बड़ा अच्छा एग्जाम्पल है ये, है ये स्टॉक का। देखिए अभी मार्केट है यहाँ पे आठ सौ सत्तावन पे, ठीक है जी, आठ सौ सत्तावन में मार्केट है। अब मैंने ये जो ये वाला लेवल ड्रॉ किया है, ये वाला क्यों किया, क्योंकि मार्केट में देखो म-, जब मार्केट ने यहाँ पे support लेना शुरू किया था, ये देखो मार्केट पहले नीचे आई थी यहाँ पे यूँ करके, फिर इसने, मैं थोड़ा और कर देता हूँ यहाँ पे, ये अच्छा है। हम्म, तो यहाँ पे मार्केट ने support लिया और थोड़ा सा ऊपर गया था। अगले दिन खुला तो गैप डाउन खुला, मतलब कि ये लेवल बड़ा अच्छा है, कुछ तो हरकत हो रही है बढ़िया वाली एकदम, तभी तो ये नीचे खुला। हम्म, अब मार्केट ने इसको ही फिर रेजिस्टेंस लिया और नीचे आया, तो मतलब कि 873 का लेवल इंडसइंड बैंक में बड़ा अच्छा है, तो ये, ये आपके लिए अच्छा लेवल हो गया। अब बात करें नीचे की साइड की, नीचे की साइड में गाइस इसने यहीं पे support लिया और ऊपर गया, मतलब कि 844 के नीचे नहीं गया और आठ सौ सत्तावन पे आके बंद हो गया। तो आपके लिए दो लेवल्स बड़े अच्छे हो गए हैं। क्या हो गए हैं? 873 और 844। तो मार्केट अगर 844 के नीचे आता है तो आपको 821 तक का टारगेट लेना है, 821 का टारगेट लेना है, support है। पर आप, मैंने जैसे कि कहा थोड़ा सा पहले कर लो तो आप 830 कर सकते हो उसको, तो आपको 14 अंक का टारगेट यहाँ पे लेना है। मैंने 821 तक का क्यों सोचा? इसलिए सोचा क्योंकि लास्ट टाइम जब ये आया था नीचे 821 के आसपास, तो यहीं से इसने support लेके ऊपर गया था। अब आपको क्या सर नीचे तो काफ़ी उससे भी नीचे आया हुआ है, देखो ध्यान से देखो आप, ये देखो ध्यान से, जी हाँ ये 821 पे आया था, पर इसकी बॉडी 821 तक आई थी गाइस। अगर ये 800 इसने टच तो किया था देखो 811, पर इसने 821 पे इसकी बॉडी बनी हुई है। बॉडी और विक क्या होती है तो वो तो आपको कैंडलस्टिक की वीडियो से पता, पता लग गया होगा। तो विक बनी हुई है इसकी नीचे, जो बॉडी मेन है वो है ऊपर। अगर मार्केट इसको भी नीचे डाउन करता है, कहाँ गया हमारा चार्ट, हाँ, अगर मार्केट इसकी बॉडी नीचे क्लोज करती है इस लेवल के ऊपर, इस वाले लेवल के ऊपर इसकी बॉडी 821 के नीचे बंद होती है, तो आप मान सकते हैं कि अब वो 821 के भी नीचे जाएगा, क्योंकि पहले वहाँ पे विक बनी हुई थी, अब वहाँ पे बॉडी बनेगी, तो भाई एक अच्छा साइन होता है, वो स्ट्रॉन्ग कैंडल होती है। वो वो बात की बात है। फिलहाल मैंने बात की है कि अभी आठ सौ सत्तावन पे इंडसइंड बैंक है, 873 के ऊपर जाएगा, एक अच्छी बॉडी बनेगी, तो फिर आप आठ सौ एट नाइन नाइन तक भी सोच सकते हैं टारगेट लेने के लिए, और नीचे आएगा तो आप 821 तक ले सकते हैं टारगेट, 825 तक कर लेना, 830 तक कर लेना, ताकि आपको रिवर्स वाले केस में दिक्कत ना पड़े। ठीक है, ऐसे करके फाइंड आउट करते हैं लेवल्स और support और रेजिस्टेंस। एक और एग्जांपल ले लेते हैं गाइस, ताकि मैं आपको और समझा पाऊँ।
अब मुझे बताओ मार्केट 908 पे है, अब मुझे इसमें लेवल ड्रॉ करना है, क्या करूं? लास्ट स्विंग क्या है इसके अंदर?
मैं बताता हूँ आपको। सबसे पहला लेवल है गाइस आपका ये वाला लेवल। कितना अच्छा लेवल है ये। क्यों लेवल है? यहाँ पे कंसोलिडेशन हुआ हुआ है। गाइस कुछ बातें ऐसी होती हैं जो मुझे पता होती है, मैं बोल नहीं पाता। जैसे कि ये कंसोलिडेशन वाली, आप ध्यान से देखो, ये तो मैंने यहाँ पे इसको देख के ड्रॉ किया है, पर जब मैंने इसको ड्रॉ किया है तो अपने आप ही पीछे वाले लेवल भी देखो ड्रॉ हो चुके हैं। यहाँ पर भी कंसोलिडेशन काफ़ी हुआ था और कहाँ हुआ, ये लेवल बड़ा अच्छा है गाइस, ठीक है जी। अब मार्केट ने इसको ही फिर जब ब्रेक किया यहाँ पे, तो मार्केट ने फिर देखो कितना अच्छा फॉल दिखाया है। ल्यूपिन के बाद चल रही है ये, ठीक है जी। अब मैं बात करूँ support की, क्या है support, क्या है इसके अंदर support है आपका, आपको दिख ही रहा होगा, support है ये वाला, और दो ड्रॉ कर लेता हूँ, ये सही है। मार्केट में 900 के आसपास का support है और 940 के आसपास का आपका वो है रेजिस्टेंस। अब मार्केट 940 के ऊपर अगर निकलता है तो आपको ऊपर तक के लिए टारगेट ले लेना है। ऊपर तक के कहाँ तक के लिए लोगे, ऊपर के लेवल पे लास्ट स्विंग क्या दिख रही है आपको, बताओ बताओ, ये दिख रही है, ओके, 964 तक। 940 के ऊपर निकलता है तो आपको 960 तक का टारगेट लेना है। जैसे कि मैंने कहा 5-6 पॉइंट पहले ही बुक कर लिया करो, तो 956 तक का आप ले सकते हो, ठीक है। स्टॉप लॉस कहाँ का होगा, स्टॉप लॉस होगा आपका, आप रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो की बात होती है तो स्टॉक्स के अंदर फॉलो करना भी चाहिए। ऑप्शंस की बात नहीं कर रहा मैं, फिलहाल स्टॉक की बात कर रहा हूँ। तो स्टॉक्स के अंदर आपको रिस्क टू रिवॉर्ड प्रॉपर मैनेज करना चाहिए। तो जैसे कि मैंने कहा 940 पे ऊपर जाएगा तो आप 956 तक का, 960 तक का टारगेट ले लेना और स्टॉप लॉस भी आपका उतना ही रहेगा, लगभग पाँच दस पॉइंट का स्टॉप लॉस, ठीक है। वो रिस्क मैनेजमेंट की बात है, स्टॉप लॉस कितना लगाना चाहिए, कहाँ लगाना चाहिए, ऑप्शंस के अंदर कितना लगाते हैं, स्टॉक्स के अंदर कितना लगाते हैं, उस सब पे वीडियो या तो आने वाली है या फिर आ जाएगी अगर आप ये वीडियो देख रहे हो, आ चुकी होगी तो देख लेना मेरे चैनल पे, नीचे लिंक मिल जाएगा आपको या फिर एंड में मिल जाएगा, ठीक है। तो ऐसे करके हम लियोपिन में हमने लेवल ड्रॉ किए support और resistance. I hope I hope आपने काफ़ी अच्छा किया होगा। और अगर आपको support और रेजिस्टेंस फाइंड करने में कोई दिक्कत होती है, आप मेरे को आप मेरे को किसी भी स्टॉक का चार्ट की फ़ोटो खींच के भेज देना मेरे WhatsApp Number पे। अगर आपको कन्फ्यूजन होता है कि इसमें support और रेजिस्टेंस क्या है, पहले पूरा वीडियो देखना, समझना, दो तीन बार देखो ताकि आपको समझ में आ पाए कि हाँ मैंने क्या बताना चाहा है। कोई मेरे से गलती हो गई मैं बहुत क्षमा माँगता हूँ उसके लिए। आप मेरे को बता सकते हो कमेंट में कि हाँ आपने ऐसा गलत बोला, ठीक है जी। तो मैंने आप मैंने पूरा कोशिश की है कि मैं आपको सही बता पाऊँ support और रेजिस्टेंस ड्रॉ कैसे करते हैं। अच्छा, BANKNIFTY की बात करते हैं, हाथ हाथ के हाथ BANKNIFTY में लेवल ड्रॉ कैसे करते हैं। मैंने कल मार्केट एनालिस्ट की वीडियो डाली थी, रोज़ डालता हूँ। जब भी आप ये वीडियो देख रहे होंगे तो आप मेरा एक दिन पहले का लेटेस्ट मार्केट एनालिस्ट वीडियो देखिए, मैंने लेवल कैसे बताए होंगे इसके अंदर। फिलहाल मैं इसमें बताता हूँ कि लेवल्स क्या हैं। जैसे कि मैंने इसमें लेवल ड्रॉ कर रखे हैं, मार्केट यहाँ पे है अभी कहीं, तो मैंने देखो यहाँ पे लेवल ड्रॉ किया है। क्यों किया है? क्योंकि ये अपने डे हाई के पास बंद हुआ है। तो यहाँ पे मैं इसको यहाँ पे कर सकता हूँ कायदे में, तो ये अच्छा लेवल है ये भी। ओके, तो मार्केट ने फिलहाल अपने डे हाई पे ही क्लोजिंग दी है, तो ये लेवल मैंने ड्रॉ किया है। तो मार्केट अब अगर गैप डाउन गैप अप ठीक ठाक होता है, फ्लैट खुलता है, अगर ये फ्लैट खुलता है तो ये देखो ये यहाँ से ऊपर जाएगा ही जाएगा। कहाँ तक जाएगा? अड़तीस हज़ार सौ तक जाएगा ही जाएगा, ठीक है। अगर मार्केट यहीं पे मैं लेवल ड्रॉ कर रखे हैं गाइस, आपको दिख ही रहा होगा। तो जैसे कि आपको BANKNIFTY में दिख पा रहा है, मैं लेवल ड्रॉ कर रखे है ऑलरेडी। अगर मा-, अभी मार्केट सैंतीस सात सौ अड़तीस पे है, अगर ये यहीं से खुल के ऊपर जाना शुरू करता है तो it's a breakout. Breakout तो आया हुआ है, कहाँ तक के लिए आया हुआ है? अड़तीस हज़ार सौ तक। मैंने यहाँ पे ड्रॉ क्यों किया? क्योंकि इसने कई बार इस ट्रेंड लाइन, अपनी हॉरिजॉन्टल लाइन को टच किया हुआ है। एक यहाँ पे किया हुआ है, एक यहाँ पे किया हुआ है, एक यहाँ पे किया हुआ है। जितनी बार टच करेगा उतनी बार आपको उसको पकड़ लेना है, इसलिए मैंने ये लाइन ड्रॉ की है गाइस। ओके, तो ऐसे ही लेवल ड्रॉ करते हैं, चाहे BANKNIFTY हो, निफ्टी हो, कोई भी स्टॉक हो, और कोई भी क्वेरी हो, कोई भी कन्फ्यूजन हो, मेरे को फोटो खींच के भेज दो, मैं उस पर आंसर आपको बताऊंगा। मैं वैसा व्यक्ति नहीं हूँ कि वीडियो बना के छोड़ दी और मैं आपको रिप्लाई ही नहीं कर रहा, ठीक है। मैं चाहता हूँ आप सबको बेसिक नॉलेज तो हो जाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना कीमती समय देने के लिए पूरे दिल से धन्यवाद।